Hello friends, welcome to my channel Tabrez Malik. उम्मीद करता सब अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, सपने पूरे करने हैं आपको और जाना है आपको एक ऐसा देश जो आपको हाथ खोल के बुला रहा है, बोलता है आओ हमारे पास काम करो। और उस देश के लिए लोग काफ़ी पैसे देते हैं। मैंने यहाँ तक सुना है कि लोग 50-50 लाख रुपए देते हैं और कई इलीगल तरीके से भी एंट्री करते हैं। जैसे कि अभी रिसेंटली मैं एक मूवी देख के आया, डंकी। उस मूवी का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा था, बट शायद मुझे ऐसा लगता है कि डायरेक्टर ने उस मूवी को अलग ढंग से लेके गए, बट मूवी का जो स्टोरी लाइन था बहुत अच्छा था। एक सही तरीके से डंकी को एक्सप्लेन कर सकते थे और मेरे हिसाब से तो मैं अब डंकी के ऊपर एक्सप्लेनेशन तो यहाँ पे नहीं करूँगा क्योंकि ऑलरेडी वीडियोस मैं बना चुका हूँ और एक और वीडियो बनाऊंगा, डीप में समझाऊंगा। खासकर ये टारगेट पंजाबी भाइयों को किया जाता है और पाकिस्तानी लोगों को किया जाता है। तो उनके बारे में बताना चाहूँगा कि Canada एक ऐसी कंट्री है जो आपको हमेशा welcome करती है। अगर आप टैलेंटेड हो, आपके अंदर कोई स्किल है, आप एक एजुकेटेड बंदे हो, आपके पास एक्सपीरियंस अच्छा हो, तो दोस्तों ऐसा होता है कि आप बहुत आसान तरीके से वहाँ पे जाते हो। और कई प्रोग्राम से आपको पता है, एक्सप्रेस एंट्री है, पीआर है, लीमिया है, कई तरह के। लेकिन दोस्तों एक ऐसा चीज़ Indian sorry Canada government लेकर आई है जिसपे आपको किसी भी एजेंट के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी, बस एक वेबसाइट है, उस वेबसाइट पे आपको रजिस्टर करना है, कैसे करना है, क्या करना है, सब डिटेल में बताऊंगा। लेकिन कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। ये जो नया कॉन्सेप्ट गवर्नमेंट ने लाया, ये सिर्फ साउथ एशिया और मिडिल ईस्ट लोगों के लिए। सिंपल तौर पे भाषा में बात बताऊं तो India, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका या जो मिडिल ईस्ट कंट्री है जैसे कि Qatar, UAE, Saudi, Bahrain, Oman, Kuwait, ये सारी जो कंट्रीज हैं इसके लोगों के लिए और यहाँ पे रहने वाले रेसिडेंट लोगों के लिए खासकर। तो सही भाषा में अगर हम बात करें तो हमारे इंडियन, पाकिस्तानी, नेपाली, बांग्लादेशी भाई के लिए दरवाजा खुल गया है। लेकिन अब इसमें बात करते हैं कि भाई इसमें एंट्री कैसे करें, इसमें जाएं कैसे, कौन सा ऐसा वेबसाइट है जिसको सही तरीके से हम समझें। तो आपको थोड़ा सा मैं स्क्रीन पे लेके चलूंगा। मैं उस स्क्रीन पे लेने जाने के बाद आपको समझाऊंगा कि कैसे आपको जाना है, क्योंकि लोग, मैंने इसके बारे में जब मेरे को मतलब मैंने नेट पे देखा तो मुझे बड़ा अच्छा लगा और मैंने इस पे रिसर्च करके एक वीडियोस बना रहा हूँ अभी आप लोगों के लिए। तो पहले आप लोगों को चलता हूँ लेके स्क्रीन पे। स्क्रीन पे ले जाने के बाद आपको थोड़ा सा डिटेल में समझाऊंगा कि कैसे आपको इसके बारे में मालूमात लेनी है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, क्या क्या सवालात पूछे जाएंगे, क्या किन चीज़ों को आप इसमें ऐड कर सकते हो और फ्री Canada पहुंच सकते हो अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है इजी तरीके से Canada जाने के लिए। तो क्योंकि ये किस टाइप का मीटिंग है नहीं है आपको समझाना चाहूंगा। पहले ये वर्चुअल है। वर्चुअल में क्या होता है कि जैसे आप फॉर्म सबमिट करोगे, जब सबमिट करोगे तो आपकी सीवी डायरेक्ट एम्प्लॉयर के पास जाएगी और जो भी एम्प्लॉयर आपके साथ आपको लेना चाहता है तो उस तारीख के दिन आपके पास में आएगा, आपको जो भी इंटरव्यू हो आपका करेगा, और साथ में इमिग्रेशन ऑफिसर जो वहाँ का होगा Canada का, वो आपको आइडियाज़ बताएगा कि नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है Canada आने के लिए। मतलब बीच में से यहाँ पे एजेंट है ही नहीं है, कोई भी एजेंट नहीं है, ठीक है। तो बहुत अच्छे तरीके से मैं बताना चाहूँगा और थोड़ा सा चीज़ों को समझिएगा, तो डिटेल में बात करते हैं। चलिए आपको पहले स्क्रीन पे लेके चलते हैं, फिर और आपको वीडियो में आते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले गूगल पे सर्च कर लेना है वर्चुअल इमिग्रेशन फेयर Canada. यहाँ जैसे आप सर्च करेंगे दोस्तों, सबसे पहला जो फॉर्म है ये वाला, ये आपको खोल लेना है, ठीक है। जैसे आप खोलेंगे एक फॉर्म खुलेगा, ये फॉर्म इस तरह सा है, इसके बारे में आप थोड़ा सा पढ़ सकते हैं। ये आपको दिखा रहा है virtual immigration fair Middle East and South Asia, 24 जनवरी 2024 को होने वाली है, शाम को 6 बजे जीएसटी टाइम के हिसाब से, ठीक है, गल्फ टाइम के हिसाब से। जीएसटी का टाइम मतलब इसके बारे में भी आपको मैं सर्च करके दिखा देता हूँ कि जीएसटी टाइमिंग क्या होता है। दोपहर का 3 बज रहा है, ठीक है, मतलब यहाँ के गल्फ के टाइमिंग पे के हिसाब से है, तो India में इस टाइम 5 बज रहा होगा, तो India टाइम के हिसाब से 5 बजे आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा। एक एग्जांपल के तौर पे ये 6 बज रहा है तो India में 7:30 बजे। अब इसको रजिस्टर करने के लिए सबसे ईजी रास्ता है, या तो ऊपर क्लिक कीजिए या नीचे क्लिक कीजिए, क्लिक कर दीजिए। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों, मैं ऑलरेडी एक फॉर्म भर के रखा हूँ, तो मैं आपको डायरेक्ट उस फॉर्म पे लेके जाता हूँ। जैसे मैंने अपना फॉर्म भरा है पूरा, मैंने लिखा Tabrez Malik, अपना ईमेल आईडी लिख दिया, मैं कहाँ से हूँ, मतलब मेरा नेशनलिटी क्या है, Indian हो पाकिस्तानी हो। अगर पाकिस्तानी तो पाकिस्तानी लिखो, बांग्लादेशी तो बांग्लादेशी लिखो, और अगर बंगा-, बांग्लादेशी तो बांग्लादेशी लिख के नीचे रेसिडेंट आप कहाँ के हो, सऊदी के हो, बहरीन के हो, जहाँ के भी हो आप उसको क्लिक कर दो। अगर माल्टा से अप्लाई कर रहे हो तो माल्टा भी लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये साउथ एशिया और मिडल ईस्ट के लिए, तो आप कहीं भी वर्ल्ड में रहते हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। आपका बैचलर कितना है, आप डिग्री होल्डर हो, मास्टर हो, डॉक्टरेट हो, जो भी आपका डालना, डालना है आप लिख सकते हो। अच्छा, अब सबसे पहले ये जो है have you taken N L C A nurse के लिए होता है, जहाँ तक मैंने पता किया है, गूगल पे सर्च करके भी मैंने देखा है इसके बारे में कि ये क्या है, ठीक है। आपको दिखाना चाहूँगा इसके बारे में, थोड़ा सा चीज़ें समझाऊंगा। ये नर्स के लिए होता है दोस्तों, ठीक है, ये जहाँ तक मैंने सर्च किया है, बट शायद मिस्टेक्स हो सकता है कुछ भी, आप देख सकते हो। इसका फुल फॉर्म काउंसलिंग एग्जामिनेशन कुछ है करके, एक तरह का आइल्स आप बोलो या कुछ भी बोलो, अब ये नर्स के लिए होता है, देख रहे हो, लाइसेंस नर्सेस इन, ठीक है, आपने वो किया है नहीं किया है आप उस पर ही लिख सकते हो। उसके अलावा सवाल पूछा जाएगा, are you fluent in English, yes. Have you taken, मैंने नो लिखा है, जैसे कि मैंने नहीं लिया, अगर आपने लिया तो यस करके आप क्लिक कर सकते हो। क्लिक करने के बाद टेस्ट कौन सा, क्या आइल्स किए हैं या दो, दो भी टेस्ट का नाम है। अगर जैसे कि मैं 6.5 किसी का आया होगा तो 6.5 लिख दे, जो भी बैंड आया है, तो मैंने यहाँ पे नो लिखा है क्यों मैंने नहीं दिया है। उसके बाद नीचे आता है कि भाई क्या आपको फ्रेंच आती है, अगर कोई फ्रांस से अप्लाई कर रहा है या यूरोप से आ रहा है उसको फ्रांस आता है तो फ्रांस से कर सकता है। उसके बाद in which country did you attend post secondary education, कुछ लोग होते हैं कि India से आधी पढ़ाई करते हैं और आधा सिंगापुर से करते हैं या फिर UAE से करते हैं, कहीं से भी करते हैं, तो वहाँ पे आप पोस्ट सेकेंडरी भी लिख सकते हो। मैं तो India से किया तो India से लिखूंगा। उसके बाद यहाँ पे पूछा जाएगा what question do you have about living in Newfoundland and Labrador. पहली बात तो दोस्तों मैं आपको इसके बारे में वीडियो के बाद में बताऊंगा कि ये कौन सा प्रोविज़न है, कहाँ पे आता है, लेकिन चीज़ों को समझिए। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भाई ये जो प्रोविज़न है न्यू फाउंडलैंड लेबरर, ये कंट्री दोस्तों मैं आपको समझाता हूँ, इस स्टेट है Canada का जो कि क्यूबा के बाजू में है। क्यूबा देख लो, ऑन्टेरियो क्यूबा, उसके बाजू में ये है। यहाँ पे लेबर शॉर्टेज चल रहा है, इसके लिए लोग वहाँ पे लोगों को बुला रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा उस क्वेश्चन जो मैंने लिखा, जो मुझे अच्छा लगा इंटरनेट से खोज के, what is the average salary for my profession, question से मेरा, what is the average cost of living, क्योंकि कॉस्ट ऑफ लिविंग मालूम होना चाहिए, what is the popular recreation activities in New Form, ये सब के बारे में मैंने थोड़ा सर्च किया। उसके बाद what you are hoping to gain the attending this virtual event, क्या क्या, तो cost saving, global connectivity, time, जो भी आपको लिखना आप लिख सकते हो। फिर पूछा जाएगा how did you find this about this event, तो सोशल मीडिया मैंने लिख दिया। और यहाँ पे अपनी सीवी को अटैच करके I am not robot करके जो भी लिखना है आप लिख करके इसको सबमिट कर दीजिएगा। जैसे सबमिट करेंगे आपको एक मेल आ जाएगा, उस मेल के हिसाब से ही आपको आगे का प्रोसेस फॉलो अप करना है दोस्तों। तो ये Canada के बारे में कुछ चीज़ें दोस्तों। अब मैं आपको थोड़ा सा डीप में लेके जाता हूँ कि Canada ने ये जो प्रोविज़न है, ये जो स्टेट है न्यू फाउंडलैंड लेब्राडोर Canada में जो लोकेटेड है, वहाँ पे दोस्तों लेबर शॉर्टेज बहुत ज़्यादा हो गया है, लोगों की ज़रूरत हो गई, तो उन्होंने ये वर्चुअल इमिग्रेशन फेयर निकाला है, जहाँ पे आप सबमिशन करेंगे, आप अप्लाई करेंगे तो आपका सीवी जाएगा एम्प्लॉयर के पास और एम्प्लॉयर आपको डायरेक्ट कांटेक्ट करेगा और एम्प्लॉयर आपको सिलेक्ट कर लेता है तो वहाँ के इमिग्रेशन ऑफिसर आपको पूरा चीज़ बताएंगे कि कैसे वीज़ा अप्लाई करना है, कहाँ कहाँ क्या क्या डॉक्यूमेंट भेजना है। उसके बाद आसान तरीके से आप Canada में विदाउट एजेंट पहुँच सकते हो। अब यहाँ तक का जो सफ़र है दोस्तों आप अकेले कर लोगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इसके बाद का जो सफ़र होता है यहाँ पे वापस से आपको हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी, किसी भी इमिग्रेशन ऑफिसर हो, सॉरी इमिग्रेशन कंसल्टेंट हो या कंसल्टेंसी हो। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मेरे पास ही आना है, आप किसी भी कंसल्टेंट के पास अगर आपको इसके बाद कंफ्यूजिंग हो रहा है तो आप जब जाना तो अलर्ट होके जाना दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ईजी चीज़ है। अगर आपको ये मिलता है तो आप भी आसानी से कर सकते हो अगर पढ़े लिखे गूगल पे है। लेकिन इसकी सर्विस अगर मुझसे चाहिए तो कॉन्टैक्ट कर सकते हो दोस्तों। तो मेरा सेंट्रल नंबर है double nine double eight double three double five eight four. और दोस्तों फिर से बोलना चाहूँगा कि ये जो Canada गवर्नमेंट ने निकाला, इसमें आपको एक भी सिंगल रुपया किसी को देने की ज़रूरत नहीं है। ये फ्री सेमिनार है, Virtual Seminar है। Virtual Seminar होता है मोबाइल के ऊपर, लैपटॉप के ऊपर आपके होगा, आपको उसको अटेंड करना होगा, आपको इनविटेशन लेटर भेजा जाएगा और ऑनलाइन सब कुछ बताया जाएगा कि कैसे आपको अटेंड करना है उस ईमेल के थ्रू। इसमें कोई लॉगिन आईडी पासवर्ड नहीं है, जो लिंक आएगा उसी लिंक पे क्लिक करके आपको ओपन करके वो वर्चुअल अटेंड करना पड़ेगा। उसमें सारे लोग होंगे। उस टाइम का क्या होगा मेरे को इसके बारे में इतना नॉलेज नहीं, बट ये चीज़ जो था मुझे अच्छा लगा, मुझे लगा Canada में एक free job, free opportunity, free पेमेंट दे के एक अच्छी ज़िंदगी जी जा सकती है, एक अच्छी ज़िंदगी जी सकते हो। तो मुझे लगा आपको बताना ज़रूरी है। तो कैसा लगा आज का वीडियो फ्री वाला बताइएगा, Canada पहुंचने के, के बाद भी बताइएगा कि Tabrez Malik का ये वीडियो कितने लोग तक पहुंचता है। शेयर कीजिएगा दोस्तों। अभी भी पूरा लगभग एक महीना पड़ा है आपके पास, इस एक महीने में बहुत गरीबों का भला हो सकता है अगर इस वीडियो को आपने शेयर कर दिया, खासकर Indian, नेपाली, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी भाइयों को जो गल्फ में रहते हैं या अपने देश में रहते हैं, शायद उनका भला हो जाए और एक अच्छी ज़िंदगी की राह पे जा सकते हैं, Canada सेटल हो सकते हैं अपनी फैमिली के साथ। इसमें अपने बीवी को भी ऐड कर सकते हैं आप, मैं बता देना चाहता हूँ अपने चाइल्ड चाइल्ड को भी ऐड कर सकते हैं जब आपको लोग पूछेंगे तो। उसके अलावा दोस्तों कोई भी अपडेट रहेगा तो मैं लेकर आऊँगा। तो ये मेरा इंस्टाग्राम की आईडी Tabrez Malik underscore official है दोस्तों, उसको भी जाके कांटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों एक चीज़ और, अभी भी मेरा काम चल रहा है, क्रोएशिया का हाई लेवल पे काम कर रहा हूँ, सर्बिया का काम चालू हो गया है। जैसे ही मेरे ये चीज़ें पेपर आने लगती है मैं आपको बताऊंगा। उसके अलावा दोस्तों एक चीज़ और बोलना चाहूँगा दोस्तों कि <clears throat> जो मेरा चंडीगढ़ का सेमिनार है twenty fifth of February two thousand twenty four को मैं आ रहा हूँ चंडीगढ़ में। वहाँ पे जो मैंने गिववे का दो बोला है वो मैं क्लियर करूँगा। एक एप्पल आईफोन, आईपैड और आई वॉच और प्लस दो अलग गिफ्ट होंगे, पांच लोगों को मिलेंगे। अगर मेरा दो लाख सब्सक्राइबर आप लोग कम कंप्लीट करके फरवरी तक देते हैं तो Tabrez Malik वहाँ से फेस टू फेस आपके क्वेश्चन से आंसर देगा। किसी को कोई तकलीफ भी है तो वहाँ पे आइएगा। Tabrez Malik ऐसा बंदा है जो फेस टू फेस बात करता है, ऊपर नीचे बात करने की आदत नहीं है दोस्तों। आपका काम हंड्रेड परसेंट करके देता हूँ दोस्तों। तो कैसा लगा आज का वीडियो बताइएगा जरूर। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को शेयर जरूर करना। और दोस्तों एक और रिक्वेस्ट है कि मेरा वेबसाइट विजिट कीजिए tabrezmalik dot com पे, जिसका रजिस्ट्रेशन चंडीगढ़ का उसी वेबसाइट पे दूंगा एक नॉमिनल फीस के साथ। Thank you very much दोस्तों।